हाय दोस्तों, नमस्कार, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ? और मेरे channel house wife creativity Rajseema के ऊपर आप सबका welcome है। और मैं हूं आपकी दोस्त rajseema। कैसे हैं आप सब लोग? अगर मेरा कोई दोस्त आज फर्स्ट टाइम मेरा वीडियो देख रहा है, मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आया है, सो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन बटन को प्रेस करना, ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। सो दोस्तों, मैं लेके आई हूँ देवरानी जेठानी का विलेज ब्लॉग। जैसा कि मेरे दोस्त बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं विलेज ब्लॉग को देखना, सिटी ब्लॉग्स को वो थोड़ा सा कम पसंद करते हैं, सो इसलिए मैं लेके आई हूँ विलेज ब्लॉग। आज मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ कि कितना काम करना पड़ता है देवरानी जेठानी को। देखने में हमें बहुत अच्छा लगता है ये काम, वीडियो में देखना बहुत अच्छा लगता है, लेकिन दोस्तों सुबह से लेकर के शाम तक यहाँ सारा दिन मिट्टी के साथ मिट्टी होना पड़ता है। तो आज मैं आप लोगों को बता रही हूँ कि जो गाय और भैंस को चारा डाला जाता है उसकी क्या प्रक्रिया है। सबसे पहले तो खेत में वो हरा चारा काट लिया जाता है, फिर उसको मशीन के ऊपर कुतर लिया जाता है। उसके बाद का ये जो काम है घर के मेल मेंबर करते हैं, बाकी का काम जो है लेडीज़ का, देवरानी जेठानी का आ जाता है। आपने देखा पहले जो जिसको हम खुरली बोलते हैं, जिसके ऊपर गाय और भैंस को बांधा जाता है, उसमें हरा चारा डाला, फिर उसके ऊपर डाल दी है सूखी तूड़ी। कुछ मेरे दोस्त नहीं जानते होंगे कि तूड़ी क्या है। सो दोस्तों ये तूड़ी है जो गेहूं की फसल जब हम काट लेते हैं उसका जो दाने निकाल लेते हैं और जो उसका जो बाकी का जो स्टेम पार्ट होता है उसको मशीन में कटाई की जाती है, कुतराई की जाती है, तो उसका ये जो है तूड़ी बनती है और पंजाबी में इसको बोलते हैं पो। सो इन सारी चीज़ों को हरा चारा और सूखी तूड़ी को मिला करके मिक्स किया जाता है और इसमें थोड़ा सा कई बार समटाइम्स इसमें जो है आटा, सूखा आटा या फिर जो खल होती है वो मिलाई जाती है ताकि जो हमारे जानवर हैं उनको एक अच्छी डाइट मिल सके। यहाँ देखिए दीदी थोड़ा सा थक गई हैं और खुरली के ऊपर थोड़ा सा रेस्ट किया और फिर से वो चालू हो गई हैं अपना काम करना। इस पूरे मिक्स जो सूखा तूड़ी है और जो हरा घास है उसको मिक्स करके अच्छे से मिलाएंगे और फिर उसके बाद जो गाय और भैंस जो उसके बच्चे हैं उनको बांधा जाएगा खुरली के ऊपर। उनको बांधने से पहले ये सारा काम जो है किया जा रहा है। तो वीडियो में सच में देखने में बहुत अच्छा लगता है, लेकिन रियल में जब आपको ये करना पड़ता है तो it's very difficult. जो सूखी तूड़ी है उसके जो कई बार क्या होता है हाथों में चुभ जाते हैं, आपके हाथ भी खुरदरे होते हैं।
और उसके बावजूद हम लोग अपने आप को देवरानी जेठानी जो है मेंटेन करती हैं। तो दोस्तों ये सारे काम बहुत मुश्किल है। गांव की लाइफ जितनी देखने में वीडियोस में अच्छी लगती है, रियल में उतना ही टफ है। तो यहाँ आप देख सकते हैं दो से तीन मिनट का वीडियो हो गया है और अभी तक जो चारा है उसको अच्छे से मिक्स किया जा रहा है। कहीं ऐसा नहीं होना चाहिए कि कहीं पर हरा चारा ज़्यादा है और कहीं पे सूखा वाला जो तूड़ी है वो ज़्यादा है, तो इसलिए इसको बराबर से मिक्स किया जा रहा है। तो देवरानी तो हट गई है और जेठानी जी अभी भी लगी हुई हैं, अच्छे से पूरा सेट कर रही हैं। और अभी देखिए यहाँ पर गाय और भैंस जो है वो भी वेट ही कर रही हैं कि कब ये सारा काम जल्दी जल्दी से कंप्लीट हो और वो लोग अपना जो शाम वाला नाश्ता जिसको हम कहेंगे उनको खाने को मिले, क्योंकि इसके बाद शाम को छः बजे के आसपास जो है भैंस का जो दूध निकालना है और जो इनकी गाय है वो भी प्रेग्नेंट है और जल्दी ही वो भी बछड़ा देगी। और यहाँ पर देखिए देवरानी जो है अपना काम कर रही है, जो थोड़ा सा साफ़ सफाई है उसको वो उठा रही है, जो सूखा जहाँ पर होता है ना तूड़ी वगैरह पड़ी हुई है, तो इसका यूज़ भी ये करेंगे, बाहर नहीं फेंकेंगे। इसका यूज़ जो है जो उपले जो गोहा वगैरह पथते हैं ना, पाथियाँ वगैरह, ये उसके काम आ जाता है। गोहे में ऐड करते हैं गोबर में, और उसके बाद इसकी जो है पाथियाँ उपले जो है कंडे जिसको बोलते हैं वो बनाए जाते हैं। और बाद में उसको चूल्हा, जैसे मैंने बताया था आप लोगों को, चूल्हा बनाया गया है, तो ये सूख जाते हैं। और सर्दियों में इसका काम ज़्यादा लिया जाता है। एक तो गर्मी कम हो जाती है जब आप चूल्हे पे खाना बनाते हैं, दूसरा आपका जो गैस सिलेंडर है सर्दियों में ज़्यादा लगता है, तो चूल्हे का यूज़ करने से टू इन वन काम हो जाते हैं। एक आपके सर्दी से बचाव होता है, दूसरा आपकी गैस की बचत हो जाती है, और तीसरा ये जो गोबर का हमने उपले वगैरह करते हैं ये भी काम आ जाते हैं। तो ये काम सारा जो है डेली रूटीन में दोस्तों होता है। बार बार एक जैसा ही रूटीन वीडियो में डालने से मैं भी थोड़ा सोचती हूँ कि कहीं आप लोग बोर ना हो जाओ, तो इसलिए मैं एक एक काम को अभी सोच रही हूँ कि एक काम को एक बार में दिखाऊं, सेकंड जो वीडियो बनाऊंगी उसमें मैं आपको दूसरा काम दिखाऊंगी और डिटेल में बताऊंगी, दिखाऊंगी कि कैसे काम ये लोग करते हैं। तो यहाँ पर आप लोगों ने देखा गाय और उसको बांध दिया है और अभी जो है दीदी लोग उधर जो बछड़ा है छोटा गाय का, अभी वो थोड़ा बड़ा हो गया है, उसको वो बांधेंगी दूसरी साइड में और उसको वहाँ पर डाल देंगी जो इसके पट्ठे हैं। इसको अभी खुरली के ऊपर नहीं बांधा जाता है, इसके जो पट्ठे हैं वो अलग से डाले जाते हैं। सिर्फ गाय और भैंस को एक साथ में बिठाया जाता है, बांधा जाता है। सो दोस्तों, अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट करना मत भूलिएगा, मुझे अपनी फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और अगर कोई दोस्त नया है तो वो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। सो दोस्तों, मेरी एक फ्रेंड है पूजा सराव village life, आप उनके चैनल पर भी जाइए, वो भी village life को दर्शाती हैं, बहुत अच्छा वो भी वीडियो बनाती हैं, तो आप लोग उनके चैनल पर ज़रूर जाइएगा, उनके वीडियोस देखिएगा और कमेंट कीजिए। अगर चैनल आप लोगों को अच्छा लगे तो आप उसको सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा, पूजा सराव village life, तो आप जरूर, आप लोग ज़रूर जाइएगा। सो, दोस्तों, सभी लोग बहुत मेहनत करते हैं वीडियोस बनाने में, वो भी मिल्किंग के वीडियोस भी डालती हैं, तो आप लोग ज़रूर जाइएगा उनके चैनल पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं गाय और भैंस जो है चारा देखिए अब कितने अच्छे से खाने लगी है, क्योंकि इसमें फुल जो न्यूट्रिएंट्स हैं, आटा इसमें मिक्स कर दिया, जो हरा पट्ठा है वो डाला है, तूड़ी डाली है, तो ये सारी चीज़ें जानवरों को भी चेंज के लिए अच्छी लगती हैं। सो दोस्तों, पट्ठे वगैरह डालने के बाद अब यहाँ पर इकट्ठा होने लग पड़ा है गोबर। अब ये जो गोबर है कुछ तो ये जो कंडे वगैरह इसके थाप लेंगी, पथ लेंगी और उसके बाद कुछ जो है बाहर फेंक देंगी। और जो उपले वगैरह ये करती हैं वो दो तीन दिन का इकट्ठा कर लेती हैं गोबर, फिर उसको वो उसके जो है उपले बनाती हैं, पाथियाँ गोटे पथती हैं। तो यहाँ पर इन्होंने इकट्ठा कर लिया है और अभी यहाँ धुले जा रहे हैं हाथ, और इसके बाद ये लोग जाएंगी घर, दोनों देवरानी जेठानी आज का काम करते हुए। और जो उपले वगैरह जो इन्होंने जो कंडे जहाँ कह लो पाथियाँ गोटे वगैरह जो इन्होंने पथने का जो वीडियो है वो मैं आप लोगों के साथ नेक्स्ट में शेयर करूँगी। So thanks for watching this video. मिलती हूँ मैं कल आप लोगों को नए ब्लॉग के साथ। Stay home, stay safe.